नॉर्मल, एडिंग दो नॉर्मल, चले, तो नॉर्मल टुदा पेरेबोला, यह पॉइंट है हमारा, ठीक है, तो नॉर्मल की डेफिनिशन जो होती है, यह लाइन पर्पेंडिकुलर टू टेंजेंट, उसी पॉइंट पर जहां पर टेंजेंट बन रही है, राइट, नॉर्मल जो है वो टेंजेंट की बिरान एक्जिस्ट करती, क्योंकि टेंजेंट लाइन तो उस लाइन को हम क्या बोलेंगे, यह समझ में आ है, अब यहां से क्लियर है, कि जो नॉर्मल है, यहां पर पेंडिकुलर टू टेंजेंट, तो इसका मतलब यह है कि दोनों की स्लोप, दोनों की स्लोप का प्रोडट्ट क्यों होना चाहिए, तो अगर मेरे पास टे स्लोप, क्योंकि पॉइंट तो वही रहेगा जहां पर टेंजेंट बने एक्जामपल, देखो, मालो यह करव है, य इकल टो एकल टो फ एक्स, रेंडम, इसको पर एक पॉइंट है, लेट से अलफा कॉमा बीटा, इस पॉइंट पर टेंजेंट, यह एंड लेट इसका एंड इसके जो पर्पेंडिकुलर लाइन होगी, राइट, वो होगी नॉर्मल, लेट सेट इस, एट इस, एम टू, राइट, और एम टू जो है, वो क्लियर लिक्या आएगा, माइनस पन बाए, क्योंकि नहीं टी दिए, माइनस पन होगा, तो टेंजेंट की क्योशन क्या आजाएगी, टेंट की कुशन आएगी, राइट, वाई माइनस पन यानगी माइनस बीटा यह जाने की एक, माइनस एक स्लोप गैजाएगी, इक्वेशन ओव फोन अब अब इक्वेशन ओफ नॉर्मल, तो नॉर्मल की क्या करेंगा, पॉइंट यह यूश करेंगे, बाइन minus alpha that is minus 1 by m1 तो बस slope change होई बाखी point तो वही रहेगा तो यह आद आएगा equation और normal तो normal की question दूरने के लिए मिरको point of agency चाहिए जिस point पर tangent बन रही है प्लस उसका slope चाहिए ये clear है right फंड़ा clear है right अब दिखो तो अबने standard parabola y square equal to 4 x clear कि इसके उपर एक point लिया ठीक है एटी स्केर कॉमा 280 तो obviously अभी हम जो चीज़ निकालने की कोशिश कर रहे है वह एटी स्केर कॉमा 280 यह निकी टी पॉइंट पर टी परमेट्रिक पर नॉर्मल की question क्या बनेगी हम वो निकालने की कोशिश कर रहे है ये clear है ये पॉइंट क्लियर है तो इस पॉइंट पे जैंड एंड इस पॉइंट पे ये पी ऐसे रहे हैं अब ये दिखो नॉर्मल की चाहिए पॉइंट तो पता है इसके आगेक दो तरिकों से अगर्ट yes पहला कि कि इसकी टीजन की इन्ते इसके нажए कि नूप करके करके ना यह एक ठीक है अब 2x अलग किया 2a अलग किया तो 2a और 2x की जगा लेखा x plus x1 यानिकी 80 स्केर ये कटा t को नीचे ले आए तो y के आगे 1 by tx plus 80 तो x का जो कॉप्षिंट है ये स्लोप होगा तो यानिकी t point पे बनने वाले tangent की स्लोप क्या होगी एमटी वन वै तो अबस्री नॉर्मल की स्लोप के जाएगा माइनस की अभी क्लिर हुआ यह एक मैंठ्ड की स्लोप को निकालने का आँथ दूसरा मेंठ्ड दूस्रा मेंठ्ड यह कि है या क्यों पहले तीन इकविशन निकाल लो फिर वहां और यह टेनजन की स्लोप में डिरिक्टली निकाल सब्सक्राइब और ये जो चीज ये जो चीज आएगा ये मेरे को स्लोप पॉप टेंगें इकोल टूट को और एकसे x का 4 a as it is x का derivative 1 तो dy by dx क्या और वाइट तू बाइट इस फोरे वाइ टू इन टू अब जिस पॉइंट पर डेरिवेटिव जाए वह पॉइंट कराना होता है लेकिन उस पॉइंट का यह निकाल लो तो तुम्हें मिलेगा वन बैटी नहीं इगे तो फाइनली नॉर्मल की equation point बता है 80 square comma normal equation y minus y1 that is 280 divided by x minus x1 यानिकी 80 square that is equal to right cross multiply करो minus x t आएगा minus 1 न तो इधर आके क्यों आजाएगा y plus x t minus 280 as it is and ये बन जाएगा minus minus plus 80 cube तो इधर आके minus 80 cube that is 0 so equation is y plus x t minus 280 minus 80 cube that is equal to 0 ये t point पे बनने वाले normal की equation ये समझें example कि वाइस के रिकल टू 8 x ठीक है एंड वो बोल रैंट को चलो एट है ना 80 ले लो एट को मैं 80 आजाएगा point एट को मैं 8 point पे जो टेंजर बनेगी वो निकालो right अब यह ज्यान से देखो यह equation कि की form में आ रही है एक्स वाइक की form में आ रही है ना टी की form में आ रही है तो हमें उस point का क्या सब्सक्राइब करेंगे करेंगे 80 स्केर कॉमा 280 के साथ एक वैल्यों तो टू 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 तो टी क्या आ गया तो टी को टू टू पे पैरमेट्रिक मजला वासरी अपना टी को टू टू पे जो नहीं भी याद अगर तो याद है फिर तो कि एक टी के वैलू टू टो टू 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 माइनस के ट्टू टू और सब्सक्राइब प्लस टू प्लस टू एक्स माइनस 24-दी इकोल टू तो फिरो यह आगे नोर्मल इसक्वेशन याद नहीं है सिल मेरेन को नॉनल की इकोशन निकालनी है पॉइंट पाई अब टी बूल जाओ पॉइंट पता है इसका क्या निकालोंगा डेडिवेटिव वो देगा टेंजन का लोग फिर एंवर एंटू इकोल टॉ-1 करके के निकालोंगा नॉर्मल का फ्लोप फिर वह पॉइंट को एंड वह नॉर्मल के फ्लोप को यूज करके मैं नॉर्मल की वह थो सुटाओ टोफ लाय वाइं वह से पांट पर चाहिए अपने को एट को मैं फूट करो रोख मैं एट ड़िए टाट बन बए टू तो यहांगी आगे प्लोप टेंजन तो नॉर्मल की फ्लोंप क्या है की एम आफ नॉर्मल डटेश को मैट है तो वाई-पाई-ध यह is equal to slope of normal that is minus 2 to y minus 8 that is equal to minus 2x plus 16 it goes the laser 2x with the y plus 2x that is equal to you're getting the same equation from there but equation या रखना बहुत जुरूरी है जैसे y equal to mx plus a by m tangent की कोईशन है यह कोईशन नीच कोईशन है अब बीचे बोला तो कि नीच विए पीजेशन नीचे पाता है वाए उसका शुलता है चाहिए यह जो बोल रहा है बिल्कुर सही बोल रहा है एक टेट लेना है एक प्लस बीवाइ प्लस एकॉल तो जी चाल सकते हैं उसके न्दा बेरी करेगा तो हमें सारी तो पॉइंट करके लेंडा डूनना पड़ेगा रइट वह सभी है यहां पर बहुत लंबा लेकर जाएगा क्योंकि पहले मेरे को लेंडा डूनना पड़ेगा इस से अच्छा पर ने के बाद डूनने के बाद डिरेक्वेशन निकाल सकतों ज्यादा छोटा पर देखो हर और सब्सक्राइब को फोड़ेशन ने अब बेसे एंप लोगने अब टिकाना इसी से आएगा नोर्मल पॉर्म एंड पेरमेट्रिक पॉर्म के दस्क्रिब एक चीज़ का फरागा उल्यदी मैंने बताया हुआ है दुबारा हलका सा याद करा हमें कि नॉर्मल की जो स्लोप होती है माइनस की है तो मैंने क्या किया M equal to minus 3 पकड़ा और T की value क्या आ गई? minus M तो यह जो T की form equation है इसके अंदर T की जगा क्या डाल दिया? तो मेरे को M slope की normal की equation मिल जाएगे तो क्या जाएगा? Y minus M X plus 2 A M minus A M plus A M cube equal to 3 जहां जहां पर negative है वहां वहां पर positive हो जाएगा क्योंकि इधर भी minus M आएगा इधर भी minus M का cube तो यह दोनों positive हो जाएगा और यह minus आजाएगा और Y equal to M X minus 2 A M minus A M cube यह आएगा हमारा M slope की normal की question जैसे पैरा बोला वही है Y square equal to Atex अब वह बोलना है M equal to 2 तो 2 slope की जो normal बनेगी उस normal की question बताओ क्या होगी ठीक है तू slope की जो normal की question आएगी वो क्या होगी तो क्या होगी तो क्या आएगा Y equal to 2 X M X minus 2 into A क्या था इसका 2 M B 2 minus 2 का cube into 2 16 तो Y equal to 2 X minus 24 यह clear है यही आ रहा है ना शौर दोनों अलग है वो minus 2 slope की थी यह 2 slope की है clear हुआ जै sure M slope का और parametric point का फरक पता जला लेकिन दोनों के अंदर relation same है almost बस यह relation के कारण यह दोनों equation अलग हो जाती है ठीक है तो लिख सकते हो कि as T is equal to minus M for normal as T is equal to minus M for normal substitute this in the point form substitute this in the point form to find equation in slow form substitute this in the point form to find equation in the slope form तो बस यह point form जो यह T वाली जो आया है इसके अंदर T की जगा minus M पूट कर दो तो यह जो एक्वेशन आही थी इसकी के अंदर T की जगा वन पूट कर दो तो क्या आजाएगा वाई इकॉल टू यह आजाएगा M X प्लस A इंटू T की जगा 1 बाए M तो आजाएगा तो यह तो होती है M slope kit engine की question तो इसमें भी valid है यह ऐसा नहीं कि जिर्फ नॉर्मल में valid है यह समझे ना T की जगा 1 बाए M put किया तो T engine का relation आजाएगा अजा आजाएगा इस पाइंट है नहीं वो तू लोप की है उसके स्लोप टू है इसका परेमिटर टू है स्लोप टू है तो दोनों परकाइए अचा चले right find the equation of normal to the parabola y square equal to 4x to the parabola y square equal to 4x at the end point of LR at the end point of LR if y equal to x plus 2 if y is equal to x plus 2 is normal to the parabola if y is equal to x plus 2 is the normal to the parabola y square equal to 4ax then find a then find a so go plus tx minus 280 minus 80 cube that is equal to 0 so t ko one putt कर दिया यह minus one putt करना अच्छा एको पहले one putt कर दो यह गया और यह गया अब था y square equal to 4ax वो बोल रहा है कि y equal to x plus 2 इसकी normal है तो a निकालो क्या होगा right तो मैंने क्या किया इसकी m क्या है तो one slope की normal की equation only क्या जाएगा y equal to mx minus 2am minus am cube m को one putt कर दिया तो y equal to x minus 2a minus a so that is minus 3a अब यह दोने equation same होनी चाहिए तो two must be equal to minus 3a तो a must be minus 2 by 3 तो a की value minus 2 by 3 चाहिए clear है शाथ नहीं वो तो use करना ही पड़ेगा ना normal की equation को तो use करना पड़ेगा तभी जाकर उसको प्रूब करेंगा यह normal है right हमें इसके दोनों चीज़ों को use करना है तो उस्ते क्या बने दो तो उस्ते क्या बने दो हाँ क्या कर रहा है क्या कर रहा है तूने बोला कि मैं अधे प्लीज इदर तूने बोला normal की पारीव तो टींजन की स्लोप आगी माइनस वन वहां से तूने माइनस वन स्लोप की टींजन की equation टूंडी फिर उसका क्या करेगा तेंजन और नॉर्मल का पॉइंट वह तो वह पॉइंट ही आगे ना जाब पर टींजन बन रही है मैं यह मैं सब गलत नहीं है वाट उसके लिए यह सब पंगा करने की जुरूरत क्या थी पॉइंट चाहिए ना जिस पॉइंट में यह बन रहा है में उन लढ़ट यही और यह बिच में नॉर्मल की मैने को मट वाल रहा है ुपुइंट ओ गया ना फॉट और काम मइनस वhmen सुविद्य है लो जी करने अपैस पॉटो वए को बैसे कि गश्कर क्वाइश हो dizer टाइस्ट करिफोर इंट्व एंट्व की वैल्यूं वाउ पॉर एक bilangत फॉर एक देखले जो कैभा कि करने पर किरो तो को इसे नौर्मल की किस्यों को तो करना पड़ेगा जो मस्जी हो जाए ऐसे नहीं आएगा और वो एक चप में भी हो जाता आगे लिको प्रॉपटीज प्रॉपटीज टाओे लिको प्रॉपटीज कर दो एक चाने भी हो आगे लिकोषाय ऊए इसक्तारी हो एक चाने प्रॉटीज कोई हो邊 चाने प्रॉटीज थी यह जो प्रॉप्टी रहना टेंजन नॉर्मल की कट्थी है ठीक है इन जनरल पैरबोला की प्रॉप्टी रहां ठीक है करें अब देखो जो इसके उप्र हमने एक पॉइंट लिया 80 स्केर कोमा 280 इस पॉइंट पे बनाई टीन जाए एंड यह आगे यह दिया इसका डेरेक्ट एकटिक्स एक्स एक्स इकॉल टू माइना से ठीक अब यह पॉइंट आप पी यह पॉइंट है T, यह पॉइंट है T- अब पॉइंट यह है length of tangent between point of tangency and directrix तो यह length की बात हो रही है तो यह जो length है यह focus of the parabola बें 90 degrees of 10 करती है कोई भी parabola ले लो यह mission 90 degrees of 10 करेगी चुट-चुटी properties है मैं सबको proof दे रहा हूँ जहां पर tangent directrix को touch करी है अब इसकी पॉइंट पर tangent की question कहेगी Y T equal to X plus A T equal to 0 करके जा जाएगा अब इरको यह point दूना है यह point करा जाएगा जहां पर X क्या है माइनस A क्योंकि directrix की उपराने वाले हरी point का X क्या है माइनस A तो माइनस A put कर दिया तो Y क्या आ गया X क्या था माइनस A तो A comma T square minus 1 divided by T तो यह point है यह point आ गया minus A comma A T square minus 1 by T X इसका तो minus A रहेगा और भाई हमने यहां से निकाला है X को minus A put करके यह clear है यह हमें पता है A comma 0 और यह हमें पता है तो मैं इसका slope और इसका slope निकाल सकते हो तो दोनों का product क्या होना थी है तो मैंने इसका slope निकाला क्या आगे डेल्टा वे डेल्टेक्स तो 2 A T minus 0 तो 2 A T divided by A T square minus A उपर-nीचे A कटा तो आगया 2 T by T square minus 1 अब इसका slope डेल्टा वे डेल्टेक्स तो इसका Y minus 0 तो इसका Y minus 0 यानिकि A into T square minus 1 by T minus 0 तो यही रहेगा divided by डेल्टेक्स यानिकि इसका X minus A minus A minus 2 A यह कटा तो क्या आगया T square minus 1 by T into minus 2 तो minus आजाएगा नीचे आजाएगा 2 T अब दोनों का product करोगे 2 T 2 T कटेगा T square minus 1 T square minus 1 कटेगा तो क्या बचेगा minus 1 तो M1 M2 आजाएगा हैंस यह पर्पेंडिकुलर हो गए राइट तो पॉइंट है लेंथ ओफ दी टेंजेंट इंटरसेप्टेट बट्वीन दी पॉइंट ओफ टेंजेंटी एंड डिरेक्ट्रिक्स और रेटेक्ट्रिक्स अल्वेज सब्टेंज राइट एंगल एट यह समझें चर्डिको लेंग उब तंजेंट इंजेंट इन अप्र्ट नेंठिट बट्रेंट झेंट इंटर्य टीक्ट्थ te सब्टेंज राइट एंगल एट पोकर्स अब टेंज राइट एंगल एट पोकर्स ठीक चलें जल्दी से ड्याग्रम ना लो लेख को लॉँग करता है कि युग स्ब्टेंज बटने किस्वे कि लाइट एंगल प्रप पर पर प्याटर कौह है ॡब अने तेंग अपान अएन अजे अपन एन ने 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 इंगे अ ऊबाऊ कि यंगे आ ने अन एट वर्त कि लाइज ओन टेंजेंट एट वर्टेक्स है ठीक अभी क्या चीज़ है पहले तो यह देखो कि अगर यह पैराबोला है तो तो जो इसका वर्टेक्स है उस पर टेंजेंट क्या बन रही है है इस पर टेंजेंट जा रहे है यह वर्टिकल आयरा और कि कोई भिटेंग्स hell कुंटि की ऊपर पर प्रपैंडी रहोगा वह पर की चारब करेंगा वह तक आपर मीट तो बुटsh करेगा वह इसी ओपर यहां पर यहां पर हमेशा कूई पना देखो इधर लेट से इधparagus तो इसी फोकस है उस टेंजन की उपर पर्पेंडिकुलर वाला जो पॉइंट आएगा वो पॉइंट हमेशा कहां पर लाई करेगा वो इसी लाइन क्यूपर लाई करेगा और कहीं निलाई करकता यह समझे यह यह दोनों का प्रोड़क्ट हमेशा क्या होगा अब यह तो टींजन का स्लोल्प है इस एकुमा तो टींजन की स्लोलप की आएगा जियाद है तो पर प्रोड़क्ट हे आएगा देकक्षिशन वाई टी इसली क्ली ऊौस अहeremosड़क्ट प्लस तो Villageत क्या कंप स्टावी लाइगा सफिरो करकर लोक्हान 9 तो वाई किया आगया एटी प्टाइट आगया 0,0 तो भी यह मैं तो इसका भी स्लोप डून सकता हूं डेल्ट वाई डेल्टेक्स करके क्या जाएगा 80-0 अपॉन जीरो माइनस ए यह दिए एम टू कटा तो क्या गया तो एम वन आ रहा है वन बैटी एम टू आरा माइनस यह तो ओविएसली पर्पेंटिकल बनेगा तो इसले फोकस से टींजन की उपर जो पर पेंटिकलर आएगा यह यह कहां पर लाई करेगा वर्टेक्स पर जो ट कि वाई एक से क्यूपर एक जीरों था है कि ने क्योंकि अगर पैरा वोलार स्लांट भी हो गया तब भी यह प्रॉपटी वैलिड है कि अग्युक्ष के इंजट्स कि यह वर्टेक्स में जो टेंजेंट आ रही है इस लाइन के ऊपर यह पॉइंट आएगा नो नॉर्मल अदर देन दी एक्सिज ओफ दी पैराबोला नो नॉर्मल अदर देन दी एक्सिज ओफ दी पैराबोला नो नॉर्मल अदर देन दी एक्सिज ओफ दी पैराबोला पाशेश त्रू दी फोकस पाशेश त्रूदा फोकस तो मैं प्रूब करना है कि पैराबोला का जो नॉर्मल है वो फोकस से अभी पास कर सकता अगर नॉर्मल क्या है उसका एक्सिज अदर्वाइज कोई और नॉर्मल बन नहीं सकता जो से फोकस से पास कर ठीक है तो देखो देखो कि इसको बन रहा है जो डिए उसके प्रेडिल लाइन गया जागा फिरापॉला है जा नॉर्मल राइह कहा पे इस यहां पर नॉर्मल बनेगा वह वह क्या वनेगा एक्सिर लिए वर्पार वल्या यह समझ में तो वो जो पॉइंट बोल रहा है चक्छ एक लोग रहाए ने अट वही नॉर्मल बन रहा है इस नॉर्मल यहां से एक ओमा जीरो से पास करेगा कोई और नॉर्मल लो पेर biggest ओजिए यह इसे पास यह फैप इसका प्रूब दे रहा हुभी तो प्रूफ दे रहा हूँ अभी तो मैंने क्या किया इसका एम फ्लोप का यह टी पॉइंट का नॉर्मल का एक्वेशन ले लिया तो क्या जाएगा वाई इकल टू एम एक्स माइनस तू एम माइनस गाईन अगर यह नॉर्मल फोकस से पास करना है तो फोकस को सडिस्वाई करना जाए तो मैंने पॉइंट को पुट करा दिया जिघ Hip x को a put किया तो am minus 2am minus am cube क्या क्या माइनस am minus am minus am cube that is equal to 0 तो minus am common तो 1 plus m square that is equal to 0 तो क्या अंसर आ रहा है देखो तीन चीज़ों का product 0 हो रहा है या तो a 0 या तो m 0 या तो m square plus 1 is 0 तो m square plus 1 0 नहीं हो सकता क्योंकि मैंजिनरी आजाएगा a 0 नहीं हो सकता प्रोपडियों पैरावोला रहेट तो m equal to 0 is the only normal जब नॉर्मल का स्लोप बीन हो जाएगा जब वो फॉकस से पास करेगा हाई ना पर यहां से आ नहीं था मतलब कोई और नॉर्मल यहां से पास करें नहीं सब्सक्राइब यह समझें इस पैरावोला की बात कर रहे हैं यह इसका डिरेक्ट्रिक्स यह इसका फोकस अब बोलो अब यह एक्सिज हां बट इसका कोई भी और जो normal है मैं यह बोलो कोई भी normal यहां से पास नहीं करेगा तिर्फ यहीं वाला नॉर्मल होगा जो पास करेगा जो इसके वर्टेक्स पे और नॉर्मल बना बेसिकले और वर्टेक्स पर जो नॉर्मल हो तो एक्सीज फैरावोल ही होता है मैंने एक्सेक्षिज वर्ड यूज नहीं किया धार। एंब एंब ट्रीफ निह वह इन आप में प्रस्ट निए अजय हो सिर्च इंड वत्वें नौर्म विल पास्थ दूह फोग एंग कर दूख थे वाई है देखो यह बहुत इंपोर्टन पॉइंट है ठीक है अब जो आ रहा है वन ओफ दी मेन प्रॉपर्टी ठीक है फ्लीज जाओं से सारे इदर छोड़ों अभी हमने एक पॉइंट लिया एटी स्कियर कोमा एंड यहां पर बनाई टेंजेट ठीक है पी जहां पर टेंजेंट एक्स एक्स को टकरा रहे लग्सेट पॉइंट इस टी फिर मैंने बनाय यहां पर नॉर्मल एंड वह नॉर्मल जाओं पर एक्स एक्स को टकरा रहे लग्सेट इस एक एंड दिस इस इस बी फोकर ठीक है अब पॉइंट यह है कि फोकस जो होता है ना वह इन तीनों पॉइंट से एक्विश्टेंट होता है मतलब एस्टी वुडबी इकल टू एस्टी वुडबी इकल टू एस्टी वुडबी इकल टू इस तीनों की तीनों परापर होगे जो मरती हो जाए यह सिर्फ इतने नहीं इसका अगला प्रोपर्टी जो आएगा इसका इसका एक्सेंशन आएगा ठीक है तो इसके पहले इसको समझो यह क्लेर हुआ अब यह प्रूब करना है बहुत सारे चरीकिया करने के प्रूब ठीक है देखो सबसे पहरे मैंने टींजन की कोईशन निक सब्सक्राइब गुए सब्सक्राइब तो यह की आगिया माइनस अपिक है को मारे यह आगया है कि इसकी ट्रट्ल सब्सक्राइब तो तो ट्ल एक यह वर अपने कितना चाहिए एए कि यह आ गया स्टी कोई डूट इसमें यह पता चला ना नेगरी सेंट इस जू टू तर डिरेक्शन वह हटा के हम बिसकली लेंथ लेकर जाएंगे अच्छा अब उसके बाद मैंने नॉर्मल की कुशन निकाली उसी पॉइंट पे तो वाई इकॉल टू माइनस टी एक्स प्लस टू एटी प्लस एटी क्यों यही था अब यह नॉर्मल देखना एक सक्षिस पर काहां पर टकरा रही है तो वाई को क्यों पॉट करेंगे तो पॉइंट एन के लिए इसके अंदर क्या पूट कर दिया वाई को जीरो यह जीरो हो गया यह इदर आया तो टी एक्स डेटी इकल टी एटी को मन क्या एगा टू तो यह टीटी कटा मैं यह समझें अपने को एक्स यह ना अपने को टी तो जहीं नी तो क्या अगया तूए प्लस अटी स्केर तो पॉइंट आ गया तूए प्लस एटी स्केर, कोमा जेरो अब जियांसर देखो यह लिएंध कितनी आ रही है कितनी है तो एसन कितना आ गया कि ए प्लस तो यह तो दौन से हम आ गया है अब एसपी के बराबर प्रूब करने के लिए मैंने यह देखा एस पॉइंट का फॉकस से डिस्टन्स क्या होता है उसका डिरेक्टरिक से होता है उस पॉइंट का फोकस से स्पी मैं क्या करूंगा उसका डिरेक्टरिक से डिस्टन्स क्योंकि पी इस इकुल टू आप यह क्या आएगा इस पॉइंट पाई एक सीटन्स दिस्टन्स क्या थे लैसंट का थे आएगा ज wrap स्क्राइब और यह कितना है तो दोनों मिला कि कितना दाएगा तो मेरा एस पी वुड़ बी इकोल टू पी एम डेट इस ए प्लस एटी किया हेल्स तीनों की तीनों हमारे पराबर होगे यह क्लेर हुआ है शौर देख लो जल्दी क्या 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 कुंसा वह पीप्ट पे इंदे बाइट बाइट इंजना नॉर्मल अब तो हो गई होगा एक नॉर्मल है देशिते इंजन एक सिक्ट्न इन दिस इंडिस नॉर्मल ओं देगरा मरा कि एस्पी कोल एस्टी कोल था यह लिखना है कि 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 झाल झाल ठीक अच्छा अब जांसे देखना जाना ठीक है कि अगर इस ट्रेंडल की मैं बात करूं एस टी पी एस टीपी ट्रेंगल की बात करूं ठीक है एस टीपी तो यह थीटा और यह थीटा अब अब क्योंकि यह लाइन और यह लाइन पैलल है क्योंकि यह प्रपेंडिकुलर है ना तो यह थीटा और यह थीटा भी क्या होगा तो इसका मतलब पर जो होता है यह किसका उस पॉइंट को फोकस से जोइन करके वह लाइन का एंड उस पॉइंट से प्रपेंडिकुलर बनाएंगे डिरेक्टेश के उपर उस लाइन का उन दोनों का हमेशा क्या एक्ट करेगा यहां ता कोई डाउट शॉइंट नेक्स पॉंट लिको दो पॉंट आएंगे अभी एक एए एक इसका उग्ला टेंजेंट अट एनी पॉइंट टेंजेंट अट एनी पॉइंट इन पॉइंट इस दी एंगल बैसेक्टर ओफ दी एंगल फॉर्म्ड बाए the the ंगल इंगल फॉर्मड वे को को ट वट प्याँ व्यंट को and perpendicular line from that point on directrix एन पर्पेंडिकुलर लाइन फों देट पॉइंट ओन डिरेक्ट ट्रेक्ट क्लियर है इस डियाग्राम बना लो इस पॉइंट पर एट इस के रही है ने ने वह ब्रेकेट का था इस पॉड़ा एट इस के रहा है इस पॉड़ा खीश पॉड़ार से ने फॉड़ा है अब इसी का एक्टेंशन आएगा देखो एक लेखो अब यह था अब मैंने यहां पर बनाई नॉर्मार्ट तो देखो और यह आदी आ जाए टेंजने नॉर्मार्मार्ट के बीच का यह थीट तो यह कितना जाएगा अब इसकी लेंग आदेंशने पर देंशना लांट क्रेंशन लाइंट्व तो ये भी आ जाएगा तभी जाकर टोटल बनेटी जाएगा ये क्लियर है अच्छा अब ज्यान से देखो इसका मतलब यह है टेंजन जो थी वह इसका और इसका एंगल बेसक्टर था तो नॉर्मल जो है वह उसका फोकल कोड एंड उस पॉइंट से बनेगी उन दोनों का कि अगर यह जो मिरर है कि कुंसा मिरर पराबोलिक मिरर ठीक है एंड कोई भी रे होर्दॉंटल आई तो रिफलेक्ट होने के बाद एंगल ओफ इंसिविनेंस इकल एंगल ओफ रिफलेक्शन करने के बाद यह कहां से पास करेगी फोकॉस से पास करेगी क्यों क्योंकि इस पॉइंट पर हमने बनाई नॉर्मल और उसके साथ तो एंगल यह क्या आएगा एंगल ओफ इंसे नॉर्मल के साथ करते हैं तो यह दोनों तो सहीं है तो इसलिए कोई भी लाइन जो कि होर्जॉंटल आ रिया होर्जॉंटल का मतलब एक्सिस के पैरलल है होने के बाद से कहां से पास करेगी एंड इंट फोकस करने के बाद पिर से वह हो जाएगी और यह समझ में आया है अब यह सोचो हमारे जिसने भी डिश्ट होते वह पैर वो लिक्की होते हैं क्योंकि पहले बाद तो सिग्नल हम अधियुम करतें बहुत दूर से आ रहा है इ इदर से काच करें घड़ी तो मैं डिश्ट को पहले बाद तो उस तरफ सो पॉंटड़ करूंगा ताकि जो थिगनल आ रहे हैं वह सारे की होचा के अधिश के और जो पहरा पे तक्राएंगे एसने हमारा यहां पर करने के लिए इस प्रोपटी के कारणने इसलिए क्लेर हु हुआ है यह देखो यह आया फोकस कि दूपास करेगा यह ना फोकस की दूपास करेगा यह तो सारे के सारे कहां पर करेंगे यह समझे शौर नेक्स प्रभी को . Array parallel to axis of the parabola Array parallel to the axis of the parabola Array parallel to the axis of the parabola . After reflecting from the parabolic mirror after reflecting from the parabolic mirror will always pass through the focus will always pass through the focus clear example now अब देखो मालो पहरा बोला है वाइस के रिकल टू पॉर एक्ष एंड इंसिडेंट लाइन है तो वाइकल टू सम्थिंग होगा क्या लेकित है वाइकल टू तो देखो अब यहां से रिफ्लेक्ट करने के पास करेगा वह फिर से दुबरा अब पॉइंट समझें पका इदर इंसिडेंट रे पहला रिफ्लेक्शन फिर दूसरा रिफ्लेक्शन वापिस और दो जाएगी मेरे को इसकी कुश्ण निकाल लेए अगर देखो मेरे को इस जाए तो वाई इकोल टूट एट वाई हुर्दूंट लेना जाएगी अब यह क्या है अब आपकल कोड फोकशा फोकल कोड और फोकल कोड के इंटपाइट तो रिलेशन होता है ती वंटी टू इकल टू तो तो इसका दीब था जल सकता है क्यों क्यूंकि इस पांट का यह इसका एक वन पूट करके यह गया तो इसक्तिन का टी क्या है तो इस पैंट का टी क्या होगा तो यह ना तो यह पॉइंट का पूर्पिर निखालना एक तुमिकाल ही नहीं है तो आज एक टू एंटू टी एवन ए और ठीक है तो y equal to that is the answer, done, सिर्फ इतना काम करना से, समझ मैं आप properties को यूज करें से किया, sure, पक्का, no, question लिखो, अच्छा ये question दो लिख लिए था, अच्छा, एक सिर्फ, पहले example लिखो इसके साथ, question लिखवा देता हूँ, equation of incident ray is, y equal to 15, example, ये वाला कोशन, incident ray, equation of incident ray is, your incident ray lies along the line, ऐसा बिलेक्ष तो, y equal to 16, after reflecting, from the parabola of y square equal to 4x, after reflecting, from the parabola of y square equal to 4x, it passes through focus, and again it get reflected. ठीक ना, पहली reflection के पाल focus आपास करेगा, फिर से दुबारे रिफ्लेक्ट करेगा, right, find the equation of the ray, after the second reflection,